राजिस्थान के अंदर लगातार दुश्कर्म की मामले बढ़ते बेचा रहे हैं और एक और ऐसी ही वार्दात को अंजाम देने के लिए एक नाबालिक का उप्योग किया गया है जिसमा आपसे भी को बता दूँ कि यह मामला अलवर जिले से सामना रहा है और बीती रातरी का यह मामला है जहां पर एक नाबालिक के साथ में दुश्कर्म किया गया और दुश्कर्म करने के बाद में उसे रोड के उपर फेक दिया गया है रोड पर जब उसे फेका गया तो उसके प्राइमेट पार्ट से खून बैता रहा है और इस पूरे मामले का पता जब पुलिस को चला तब पुलिस ने तुरंद प्रभाव से उस नाबालिक योगती को अस्पताल के अंदर भी भढ़ती कराया है और अस्पताल में भढ़ती जुड़ चुकी है तो वहीं CCTV कैमरे भी अब तलाश ने शुरु हो चुके हैं यह वारदा देरातरी की बताई जा रही है लेकिन अभी राजिस्थान के अंदर नाइट कर फ्यों चल रहा है बाजारों को 8 बज़े तक बंद कर रखा है और इसी के चलते वे CCTV फोटेश कंगल जाएंगे और उसी के आधार पर जल से जल इस आरूपी को पकड़ने की बाते सामना की मी नजर आ लिए हाला कि इस मामले के अंदर का अभी क्या कुछ अपडेट साम नहीं है किस प्रकार से वारदात को अंजाम गया गया है सिथा देखिया हमारे इस रिपोर्ट में ग्रूप से थोड़ी विक्षिप बच्ची है बच्ची कुछ बोल नहीं पारी है हाला कि उसकी ब्लीडिंग प्राइवेट पार्ट में से काफी हुई है तो संभवत सेक्शल असॉल्ट का मामला है और अभी हम यहां मौके पे हैं FSL बुलाई गई है तफ्तिश कुली जारी अलवर शहर में मानसिक रूप से कमजोर नाबालिक से रेप पर तिजारा फाटक पुलिया पर रेप करके आरोपी उसे फेक करके चले गए नाबालिक की प्राइवेट पार्ट से काफी खून भी बहरा है पुलिस ने उस एस्पिताल के ICU के अंदर बढ़ती करवाया और जां जांच में लगी वी है एस्पिते जस्वी गौतम ने बताया कि मंगलवार की दात करीब नौ बजे के असपास तिजारा फाटक पुलिया की उपर नाबालिक को फेक करके जाने की सूचना मिलीती और इसके तुरंत बाद पुलिस मौके पर पहुच गई पुलिस ने इन बाल जनों का अभी तक पता नहीं सका पुलिस को सूचना देने वाले व्यक्ति से भी जानकारी जुटा करके परताल की जा रही है और दे रात तक पुलिस आसपास के घर दुकानों के सीसी टीवी खंगालने के प्रयास में जुटी रही रात को जाने के कारण अधिक्तम खबरों के लिए ताही बने रही है नूसाइंटिंग के साथ नमस्कार